काफी टाइम बात मैं आज में comparison वीडियो लेके आया हूँ मैं compare करने वाला हूँ Intel Core Ultra 5125H प्रोसेसर के साथ आने वाले टू लेप्टॉप्स को जिसमें से एक है Leno IdeaPad Slim 5A 16-inch और दूसरा है HP 15FD 1099TO दोगो यहां दोनों ही लेप्टॉप्स लगबग सेम प्राइस पे अवेलेबल हैं और इन दोनों ही लेप्टॉप्स को लेकर आपके मन में कोई भी डाउट कोई भी क्यूशन था वो इस वीडियो में किलियर हो जाएगा हलो फ्रेंट स्वागत आपका से उटेक स्मार्ट में excitement को कंटीनियू करते हुए फड़ा बड़ कंपारिजन करते हैं अपको पता दूँ मैंने इन दोनों ही लेप्टॉप्स का डेडिकेटर रिव्यू चैनल पर अपलोड कर रखा है आप इस वीडियो के बाद में उन्हें भी देख सकते हो सबसे पहले फीजिकल और यू की बात करूँ तो लेप्टॉप में आपको मेटल बिल्ड देखने को मिल जाती है और पामरेश्ट और बोटम में प्रीमियम क्वालिटी के आड़ प्लास्टिक यूज की गई है अगर मैं कंपेर करूँ लेप्टॉप से तो बिल्ड क्वालिटी लेप्टॉप की बेटर देखने को मिल रही है और इन दोनों ही लेप्टॉप में सारे ही एसेसरी स्पोर्ट देखने को मिल जाते हैं यहां मुझे ऐसा लगा नहीं कि कोई से लेप्टॉप में कोई पोर्ट मिसिंग है दोनों ही लेप्टॉप में फूल साइज बैकलिट कीबोर्ड दिया हुआ है और साथ ही आपको numpad भी मिल जाएगा की travel काई space दोनों ही laptop में मुझे काफी अच्छा देखने को मिला और अगर मैं keyboard की quality की बात करूँ तो दोनों ही laptop की keyboard की quality काफी अच्छी दी हुई है security features की बात करें तो दोनों ही laptop में आपको webcam में privacy shutter मिल जाता है और HP की laptop में fingerprint sensor भी दिया हुआ है वहीं अगर मैं लेनाओ की बात करूँ तो इसमें IR camera दिया हुआ है तो आप face lock के कर सकते हो और all security features दोनों ही laptop के better देखने को मिल रहे है वेट की बात करूँ तो HP की laptop में आपको 1.6 kg weight दिया हुआ है वहीं लेनाओ की laptop में आपको 1.6 kg weight देखने को मिलेगा वो इसी वज़े से है क्योंकि ये 16 inch का laptop है इनके specs की बात करो तो दोनों ही laptop में same processor लगा हुआ है Intel Core Ultra 5A 125H processor है 14 core 18 thread और 18 MB की case memory मिल जाती है for performance 8 efficiency और 2 low power efficiency score मिल जाते हैं ये 2 low power efficiency score वहां assign हो जाते हैं जहां आप basic task कर रहे हो कोई background में music वगरा सुन रहे हो इससे फायदा ही होगा कि आपके laptop में battery backup ज्यादा मिलेगा तो यहां मैं आपको बता दू दोनों ही laptop में sam processor देखने को मिल रहा है memory लेनों के laptop में 16 GB की LPDDR5X 7467 MHz की onboard RAM लगी हुई है तेखो फ्रेंच यहां DDR5 RAM लगी हुई है काफी अच्छी बात है लेकिन आप इस laptop में RAM को अपग्रेड नहीं कर सकते हैं वही इसके opposite HP के laptop में 16 GB DDR5 पे 5600 MHz की dual channel में RAM देखने को मिल जाती है आप HP के laptop में 32 GB तक RAM को अपग्रेड कर सकते हो देखो यहां मैं आपको दो दूँ लेनों के laptop में disappointment देखने को मिल रहा है क्योंकि onboard RAM है तो in future में आप RAM को अपग्रेड नहीं कर पाओगे लेकिन वहीं HP के laptop में आप RAM को अपग्रेड कर सकते हो इस टोरेज HP के laptop में 512 GB की PCI NVMe Gen 4 SSD दी हुई है जिसकी read and ride speed आपके सामने आई रही है लेकिन यहां एक plus point मुझे देखने को मिला लेनों के laptop में आपको इस टोरेज अपग्रेड करने की ज़रुती नहीं है क्योंकि इसमें 1 TB की PCI NVMe Gen 4 SSD मिल जाती है जिसकी read and ride speed आपके सामने आई रही है तो यहां RAM के मामले में HP का laptop winner हो रहा है लेकिन storage के मामले में Lenovo का laptop winner हो रहा है connectivity की बात करें तो Lenovo के laptop में latest Wi-Fi 6E और Bluetooth 5.1 दिया हुआ है और वहीं HP के laptop में latest Wi-Fi 6 और Bluetooth 5.3 देखने को मिल रहा है कोई ज़्यादा difference नहीं है को मिलती है गेमिंग वाले पार्ट में दोने लेप्टोप के अगर में battery backup की बात करो तो HP के laptop में 3 cell 41 watt और की battery लगी हुई है देखो screen brightness 50% backlit keyboard अब था movie वगरा देखी internet browsing वगरा मैंने सब कुछ की तो मुझे अराम से 4 गंटे के आसपास battery backup मिल गया था वहीं अगर में लेप्टोप की बात करो तो 3 cell 57 watt और की battery लगी हुई है वही screen brightness को 50% backlit keyboard को off रखा था movie वगरा देखी basic टास्क किये और internet browsing वगरा की तो मुझे अराम से 4-5 गंटे के आसपास battery backup मिल गया था और यहां फ्रेंड्स में आपको बता दू दोनों ही लेप्टोप में H-series का processor लगा हुआ है और अगर आप इन दोनों ही लेप्टोप में high-end टास्क करोगे तो फिर लगबग आपको 3 गंटे के आसपास ही battery backup मिलेगा और इन दोनों ही लेप्टोप के CPU की actual performance टेस्ट करने के लिए मैंने इन दोनों ही लेप्टोप में multiple benchmark इसको टेस्ट किया है तो सब सब पहले Cinebench R23 के scores आपके सामने है यह हैं Geekbench 6 के CPU और GPU के 3DMark Time Spy के scores आपके सामने आ रहे हैं CPU और GPU के और लास्ट में मैंने इसमें PC Mark 10 को रंग कराया था तो इस scores आप देख सकते हो लगबग मुझे दोनों ही लेप्टोप में score similar से ही देखने को मिल रहे हैं लेकिन मैं इस scores पर बिलीव नहीं करता मैं reality पर बिलीव करता हूँ और HP के लेप्टोप ने टाइम लगाया है 57 सेकंड है तो यहां तो केवल 3 से 4 सेकंड गए डिफरेंस देखने को मिल रहा है और जब मैंने वीडियो एंकोड गिया 4K to 1080p तो Lenovo के लेप्टोप ने टाइम लगाया 36 सेकंड है और HP के लेप्टोप ने टाइम लगाया है 46 से तो यहां 10 सेकंड के आसपास डिफरेंस देखने को मिल रहा है और जब मैंने दोनों ही लेप्टोप को बूट कराया है तो 14 सेकंड में दोनों ही लेप्टोप बूट हो गए थे तो यहां मैं आपको बता दू हलकिसी परफॉर्मेंस लेप्टोप में बैटर देखने को मिल रही है दोनों ही लेप्टोप के अगर में डिस्प्ले क्वालिटी की बात करूँ तो लेप्टोप में 16 इंच की Full HD Plus से WQXGA IPS Anti-Glay display दी हुई है जिसकी ब्राइटनेस 300 nits और अच्छी बात है 100% SRGB मिल जाती है तो आप इस लेप्टोप में कलर एकुरेशे वाले काम भी कर सकते हो और फ्रेंड्स आपको भी बताए कि IPS डिस्प्ले में काफी नेचुरल कलर देखने को मिल जाते हैं वहीं अगर मैं HP के लेप्टोप की बात करो तो 15.6 से की Full HD IPS Anti-Glay display दी हुई है और इस लेप्टोप में भी आपको 300 nits की brightness मिल जाती है लेकिन यहां आपको थोड़ा सा drawback देखने को मिलेगा 45% NTSC Color Gamet देखने को मिल रहा है तो आप इस लेप्टोप में Color Accuracy वाले काम नहीं कर सकते है तो जैसा कि आपके सामनी वीडियो प्ले होई रहा है और देख पारे हो लेप्टोप में वीडियो क्वालिटी कॉफी ओसम देखने को मिल रही है और उसका रीजन यही है क्योंकि इसमें 100% sRGB भी मिल जाती है इसी वज़ा से Colors काफी नेचुरल देखने को मिल रहे है तो यहां मैं आपको बता दू लेप्टोप में डिस्पले काफी बैस्ट है हाला कि ऐसा नहीं है कि HP के लेप्टोप में डिस्पले अच्छी है IPS डिस्पले है बस इस लेप्टोप में आप Color Recuration वाले काम नहीं कर सकते है लेनों के लेप्टोप में 180 degree की हिंच मिल जाती है और बेजल्स कॉफी पतले देखने को मिल रहे है और दोनों ही लेप्टोप में Full HD webcam दिया हुआ है और साथी security के लिए आपको webcam में दोनों ही लेप्टोप में Privacy Shutter मिल जाता है और अब टेस्ट कर लेते हैं इन दोनों ही लेप्टोप की Graphical Performance यहां friends में आपको बता दूँ मैं जो Game Play करने जा रहा हूँ वो दोनों ही लेप्टोप में Sam Settings और Sam Mission पर प्ले करेंगे क्योंकि उससे ही actual अंदाजा लगाए पाएंगे कि Graphical Performance रहे है कौन से लेप्टोप की अच्छी देखने को मिल जाती है तो सब सबहले मैं प्ले करने जा रहा हूँ GTA 5 है गेम सेटिंग्स की बात करें तो मैंने इस गेम को Full HD Medium सेटिंग्स पे प्ले किया है CPU 70 डिग्री, GPU 100 परसेंट यूज आ रहा है और RAM अप्रोक्स 12 GB के आसपास यूज आ रही है और और 80 FPS की फ्रेम रेट मिल रही है और जैसा कि आप देख पा रहे हो, 40 FPS की फ्रेम रेट मिल रही है और maximum 60 FPS तक टच कर रहा है यहाँ APS में Coffee Drop देखने को मिला है क्योंकि वहाँ Lenovo के laptop में 80 FPS की फ्रेम रेट मिल रही थी और यहाँ HP के laptop में 40 FPS की फ्रेम रेट मिल रही है नेक्स गेम में प्ले करने जा रहा हूँ Sniper Elite 4 गेम सेटिंग्स की बात करें तो मैंने इस गेम को Full HD Medium सेटिंग्स पे प्ले किया है और आपको भी पताए कि Sniper Elite 4 काफि ग्राफिक औरेंटेड गेम है तो देखते हैं कैसी फ्रेम रेट मिलती है जैसा कि आप देख पा रहे हो CPU 70 डिगरी के आसपास जा रहा है GPU 100 परसेंट यूज आ रहा है और RAM अप्रोक्स 11 GB के आसपास यूज आ रही है और जैसा कि आप देख पा रहे हो 40 APS की फ्रेम रेट मिल रही है Maximum 60 APS तक टच कर रहा है लेकिन मैं आपको बता दूँ 40 APS की फ्रेम रेट मिलना वो भी काफी अच्छी बात है वही है HP के लेटोब में CPU 90 परसेंट यूज आ रहा है GPU 100 परसेंट तक जा रहा है RAM अप्रोक्स 10 GB के आसपास यूज आ रही है और 40 APS की फ्रेम रेट मिल रही है तो यहां फ्रेंट्स मैं आपको बता दूँ Leno में और HP में मुझे सेम फ्रेम रेट देखने को मिली है और गेम काफी स्मूध चल रहा है और अगर मैं गेमिंग परफोर्मेंस की बात करूँ तो कहीं न कहीं Leno के लेटोब में बेटर परफोर्मेंस देखने को मिल रही है इन दोनों ही लेटोब में आप डे-टोडे टास मल्टी टास्किंग, टेली वर्क, ओपिस वर्क, शेर मार्केट वर्क आसानी से कर सकते हो और दोनों ही लेटोब में डेटिकेट एन प्यू चिप भी लगी हुई है तो AI टास्क भी आप आसानी से कर पाओगे देखो फरेंज यहां में आपको बता दूँ Leno के लेटोब में HP के कमपैरीजन में कुछ बेटर चीज़े देखने को मिल रही है जैसे कि आपको मेटल बिल्ड मिल जाती है साथ ही 16 इंच की डिस्प्ले लगी हुई है और अच्छी बात 100% SRGB दी हुई है तो कलर एक कुरीशे वाइले काम भी आप इस लेटोब पे कर सकते हो हालागी मुझे लेटोब के लेटोब में इन फ्यूचर में रेम को अपग्रेड कर सकते हो इन दोनों लेटोब के अगर मैं प्राइज की बात करो तो लेटोब के लेटोब की प्राइज कॉफी ज्यादा फ्लेक्चुएट होती रहती है कभी ये 80,000 का चला जाता है कभी 75,000 में मिल जाता है तो मेरा ओपिनियन यह है अगर आपके लिए बड़ी डिस्प्ले मेंटर करती है बैटरी बेकप ज्यादा चीए और साथ ही आपको कलर एकुरेश्य वाली काम करने है तो आप लेनाओ के लेटोब की तरब जा सकते हो और साथ ही आपको बिल्ड क्वालिटी भी काफी अच्छी मिल जाएगी HP के कंपरीजन में दोनों में जो डिफ्रेंस है वो अराउंड आपको 5-6,000 रुपे का देखने को मिलेगा अब 5-6,000 रुपे जयाता लग रहे हैं तो लेनाओ के लेटोब में आपको बैटर ओप्शन भी देखने को मिल रहे हैं तो आई ओप आपके सारे डाउट्स किलियर कर दिये होंगे फिर भी आपको कोई भी क्योशन कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में जोड़ो कमेंट्स करके बताना और अगर वीडियो अच्छा लागा हो तो वीडियो को लाइक कर दिजिए चैनल पर पहली बार आयो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए थैंक्स वर वोचिंग, हेवे नाइस डेज, जैहिन, वांदे मातरम